आप सबको प्रभु यीशु मसीह के मीठे और पवित्र नाम में प्यार भरा जय मसीह की। आज मैं sanjay kumar आप सबके बीच में एक नए वीडियो के साथ आया हूं और मैं आशा करता हूं कि आज के वीडियो से प्रभु आप सबको ढेर सारे आशीष को देंगे। तो मेरे प्रियो, आज मैं कुछ वचनों को आप सबके बीच में लाया हूं, जिससे अगर किसी भी काम को आप शुरू करते हैं उससे पहले आप इन वचनों को पढ़ करके प्रार्थना करके अगर आप शुरू करेंगे तो प्रभु आप सबको हर एक कामों में आपको सफलता देगा, क्योंकि परमेश्वर खुद कहते हैं कि मैं तुम्हें सफलता दूंगा। तो मेरे प्रियो, चलते हैं वचन की ओर। उससे पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं कि आप वीडियो को पूरा देखें, अंत तक देखें, ताकि आज जो भी प्रभु का आशीष आपके ऊपर आने वाला है वो पूरे भर-, बहुतायत से आप आशीष को पा सके। तो मेरे प्रियो, वचन की ओर चलते हैं। फिलिप्पियों चार के तेरह में कहता है, जो मुझे सामर्थ्य देता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। मेरे प्रियो, परमेश्वर सामर्थ्य देने वाला है और उसमें आप सब कुछ कर सकते हैं, बशर्ते आप परमेश्वर में बने रहें और परमेश्वर के वचन में बने रहें और परमेश्वर से प्रार्थना करें। जैसा कि नीति वचन सोलह के तीन में कहता है, अपने कामों को यहोवा पर डाल दे, इससे तेरी कल्पनाएं सिद्ध होगी। जी हाँ मेरे प्रियो, जो भी आप काम शुरू करें सबसे पहले परमेश्वर के पास है जे सौंप दे, परमेश्वर के चरणों तले सौंप दे और कहें, पिताजी मैं तेरी इच्छा से इस काम को शुरू करना चाहता हूँ। और वो परमेश्वर पिता है जे आपके हर एक कल्पनाएं को जो आप सोचेंगे प्रभु में बने रह करके उससे कार्यों को शुरू करने के लिए और पूरा करने के लिए, उसमें परमेश्वर आपको है जे सिद्ध करेगा, सफलता देगा। चलते हैं अगले वचन की ओर। पहला राजा दो के तीन कहता है, और जो कुछ तेरे परमेश्वर यहोवा ने तुझे सौंपा है उनको रक्षा करके उसके मार्गों पर चला करना, और जैसा मूसा की व्यवस्था में लिखा है वैसा ही उनकी विधियों पर तथा आज्ञाओं और नियमों और चेतावनियों का पालन करते रहना, जिससे जो कुछ तू करे और जहाँ कहीं तू जाए उसमें तू सफल होए। जी हाँ मेरे प्रियो, परमेश्वर चाहते हैं कि आप उनको हर एक कामों को आप सौंप दें और परमेश्वर ने जो आपको च-, दिया है उस चीज़ों को रक्षा करने के लिए और परमेश्वर की महिमा के लिए उसे आगे बढ़ने दें। और प्रभु का जो भी आज्ञा है और जो भी प्रभु आपसे चाहते हैं उनके है जो बातों और उनके वचन को और उनकी आज्ञाओं को आप पालन करें, जिससे आप जो भी काम को आप शुरू करेंगे उसमें परमेश्वर पिता आपको सफल करने के लिए कहता है कि जो भी तुम काम करो उसमें तुम सफल होए। चलते हैं अगले वचन की ओर। लूका रचित सुसमाचार सोलह अध्याय के दस और ग्यारह आयत को देखते हैं। जो थोड़े में थोड़ा, ए, थोड़े में सच्चा है वह बहुत में भी सच्चा है, और जो थोड़े से थोड़ा में अधर्मी है वह बहुत में भी अधर्मी है।
इसलिए जब तुम अधर्म के धन में सच्चे न ठहरे तो सच्चा तुम्हें कौन सौंपेगा। जी हाँ मेरे प्रियो, परमेश्वर ने जो भी आपको दिया है, परमेश्वर ने जो भी आपको सौंपा है, उसमें परमेश्वर चाहते हैं कि आप सच्चाई से कार्य करें, आप सच्चा हों, तभी परमेश्वर आपको और ज़्यादा सौंपने के लिए कहते हैं, और ज़्यादा है जो आपको देने के लिए कहते हैं। इसलिए जो भी परमेश्वर आपको दिए हैं उसमें आप सच्चाई से और परमेश्वर में बने हुए रह करके आप उसे आगे की बढ़े, ताकि प्रभु और जो भी आप कामों को हाथ लगाएं उसमें प्रभु और है जो आशीष को दे। चलते हैं अगले वचन की ओर। यशायाह इकतालीस के दस आयत में कहता है, मत डर क्योंकि मैं तेरे संग हूँ, इधर उधर मत ताक क्योंकि मैं तेरा परमेश्वर हूँ। मैं तुझे ढीठ करूँगा और तेरी सहायता करूँगा, अपने धर्ममय हाथ से मैं तुझे संभाले रहूँगा। जी हाँ मेरे प्रियो, आप जो भी कामों में हाथ लगाते हैं आप डरिए नहीं, आप परमेश्वर के हाथ में सौंप दीजिए और आप विश्वास कीजिए, क्योंकि परमेश्वर ने कहा कि मैं तेरे संग हूँ। इधर उधर ताकिए नहीं, आप परमेश्वर की ओर देखिए, क्योंकि परमेश्वर ने कहा है क्योंकि मैं तेरा परमेश्वर हूँ। और वो कहते हैं मैं तुझे ढीठ करूँगा, और हर कामों में परमेश्वर सहायता करने के लिए कहते हैं मेरे प्रियो। इसलिए आप परमेश्वर की ओर देखें और परमेश्वर से हर एक बातों को सुनने के लिए उनके चरणों में बैठे और उनके वचन को पढ़ें। चलते हैं अगले वचन की ओर। यिर्मयाह सत्रह के सात कहता है, धन्य है वह पुरुष जो यहोवा पर भरोसा रखता है, जिसने परमेश्वर को अपना आधार माना हो। जी हाँ मेरे प्रियो, हर बातों में, हर कार्यों में परमेश्वर पे भरोसा रखने वाले ही परमेश्वर पिता उस मनुष्य को धन्य कहता है। इसलिए मेरे प्रियो, जो भी आप काम और जो भी आप है जे योजना बनाते हैं, आप परमेश्वर में होके बनाएं और उनको अपना है जे आधार माने। इसलिए प्रभु आपको हर एक कामों को सफल करेगा। चलते हैं अगले वचन की ओर। व्यवस्था विवरण आठ के अठारह आयत में कहता है, परंतु तू अपने परमेश्वर यहोवा को स्मरण रखना, क्योंकि वही है जो तुझे संपत्ति प्राप्त करने का सामर्थ्य इसलिए देता है कि जो वाचा उसने तेरे पूर्वजों से शपथ खाकर बांधी थी उसको पूरा करे, जैसा आज प्रकट है। मेरे प्रियो, परमेश्वर पिता ही संपत्ति देते हैं और वो है जे हम आपको चाहते हैं कि आशीषित रहें। इसलिए मेरे प्रियो, इन वचनों को पढ़ें और प्रार्थना करें, प्रभु आपको हर एक कामों में है जे आपको सफलता देगा। चलते हैं अगले वचन की ओर। भजन संहिता सैंतीस के चार कहता है, यहोवा को अपने सुख का मूल जान और वह तेरे मनोरथों को पूरा करेगा। जी हाँ मेरे प्रियो, आज जो भी आपके जीवन में सुख खुशी है, जो भी आपके जीवन में आशीष है और जो भी आप आज जीवन में अच्छा महसूस करते हैं, वो परमेश्वर को सुख का मूल्य जानिए, क्योंकि वही है जो हर एक मनोरथों को आपका पूरा करता है। आगे चलते हैं अगले वचन की ओर। नीति वचन तीन के एक और चार आयत में कहता है, हे मेरे पुत्र, मेरी शिक्षा को ना भूलना, अपने हृदय में मेरी आज्ञाओं को रखे रहना, क्योंकि ऐसा करने से तेरी आयु बढ़ेगी और तू अधिक कुशल से रहेगा। कृपा और सच्चाई तुझसे अलग ना होने पाए, वरन उनको अपने गले का हार बनाना और अपने हृदय रूपी पटिया पर लिखना। और तू परमेश्वर और मनुष्य दोनों का अनुग्रह पाएगा, तू अति बुद्धिमान होगा। सो मेरे प्रियो, अगर आप हर एक कामों में सफल होना चाहते हैं, आप बुद्धिमान होना चाहते हैं और परमेश्वर के आशीष को पाना चाहते हैं, तीन वचनों को पढ़ें और प्रार्थना करें। प्रभु है जी आपको आशीष करेगा, क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है कि तू परमेश्वर और मनुष्य दोनों का अनुग्रह को पाएगा। चलते हैं अगले वचन की ओर। याकूब चार के दस आयत में कहता है, प्रभु के सामने दिन बनो तो वह तुम्हें शिरोमणि बनाएगा। और मेरे प्रियो, हर समय है जे परमेश्वर पिता के सामने है जे दिन बने, उनको काम करने दें, उनको अपने हर एक कामों को, हर एक चिंताओं को सब उनके चरणों तले सौंप करके और उनको है जे अपने स्वेच्छा के अनुसार करने दें, तभी वो आपको शिरोमणि बनाएगा और आपको हर एक कामों को सफल करेगा। तो मेरे प्रियो, मैं आशा करता हूँ कि आज का जो वचन है उस वचन से आप आशीष को पाए होंगे। अपने कीमती समय निकाल करके इस वीडियो को देखने के लिए आपको कोटि कोटि धन्यवाद करते हैं। और मैं आप सबसे विनती निवेदन यही करता हूं कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि जो भी आगे का नोटिफिकेशन भेजूं वो आप तक आसानी से पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें। सबको जय मसीह की, गॉड ब्लेस यू.